नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं Agro Darpan चैनल और Agro Darpan चैनल पर मैं आपको आज सौंफ की फसल के बारे में बताने जा रहा हूं। तो सौंफ की फसल जो आप इस समय देख रहे हैं, हमारे पीछे सौंफ का ये खेत है और इसमें ये सौंफ की फसल बोई हुई है। ये ढाई महीने के लगभग की फसल हो चुकी है। इसकी बोई अक्टूबर नवंबर महीने में की जाती है। पंद्रह अक्टूबर के बाद में इसकी बोई शुरू कर देनी चाहिए और पंद्रह नवंबर तक इसकी बुआई की जा सकती है, यानी एक महीने का समय होता है इसकी बुआई का। इस समय के दौरान अगर आप इसकी बुआई करते हैं तो उत्पादन काफ़ी ज़्यादा होता है और इसका उत्पादन है वो एक बीघा में चार क्विंटल के लगभग हो सकता है। अब अगर आप इसको एकड़ के हिसाब से देखें तो दस क्विंटल एक एकड़ में हो सकती है पैदावार इसकी। सौंफ की खेती के लिए दोमट मिट्टी या बलुई दोमट मिट्टी बहुत ही अच्छी रहती है। इसके लिए जल भराव वाली मिट्टी नहीं होनी चाहिए, जल निकास वाली मिट्टी होनी चाहिए, यानी पानी का खेत में भराव नहीं होना चाहिए। तो दोमट मिट्टी है वो इसके लिए बहुत ही उपयुक्त मिट्टी है। बीज है वो छिड़काव विधि से छांटा जाता है और फिर इसकी खेती की जाती है। कई जगह इसमें पहले पौधे नर्सरी में तैयार किए जाते हैं, फिर उसकी पौधों की रोपाई की जाती है। तो अलग अलग तरीके से अलग अलग जगह इसकी खेती की जाती है और इसके लिए गोबर की खाद है वो सर्वोत्तम होती है। सौंफ को बोने से पहले गोबर की खाद है वो अच्छी तरह खेत में डाल करके फिर बोना चाहिए। तो गोबर की खाद है वो कोई भी फसल हो उसमें बहुत ही आवश्यक होती है, तो गोबर की खाद आप अवश्य डालें। इसका अंकुरण है वो दस बारह दिनों के बाद में होता है। दस बारह दिनों के बाद में अंकुरण होता है और अंकुरित फसल होने के बाद में बीस पच्चीस दिन के बाद में पहली सिंचाई करना चाहिए। उसके बाद में आप आवश्यकता अनुसार हर पंद्रह दिन के बाद में पानी दे सकते हैं। जैसा आप देख रहे हैं इस समय ये फसल काफ़ी अच्छी दिख रही है आपको। और इस फसल में समय समय पर खाद भी देते रहे। जैसे इसमें बोने से पहले डीएपी खाद दिया है नीचे ज़मीन में और इसके बाद में समय समय पर आप यूरिया खाद भी दे सकते हैं। जैसे ये छोटे छोटे पत्ते हैं, ये एक सुगंधित मसाला फसल है, सुगंधित मसाला फसल है। इसमें अभी जैसे थोड़ी थोड़ी खुशबू आ रही है, लेकिन जैसे इसमें दाना बनेगा, हरे हरे रंग का दाना बनेगा, उसमें इसमें बहुत खुशबू आएगी। इसका उपयोग है वो कई मसालों में किया जाता है। तो सौंफ की फसल है वो मसालों के रूप में भी काम आती है। इसमें बिजाई करते समय एक एक एकड़ में आप पाँच किलो बीज ले सकते हैं, पाँच चार पाँच के लगभग। अभी आप देख रहे हैं जैसे इसका ये डंठल है वो पतला है, लेकिन जैसे जैसे ये सौंफ बढ़वार करेगी इसका ये डंठल भी काफ़ी मजबूत हो जाएगा। और इसमें जैसे एक डंठल से एक पौधे से काफ़ी सारे जो सौंफ के गुच्छे होते हैं वो निकलते हैं और उसमें सौंफ बनती है। इसकी हाइट है वो छः फीट के लगभग होती है, छः फीट के लगभग हाइट होती है और इसमें पीले रंग के ऊपर फूल आने लगते हैं। जिस समय इसमें फूल आएंगे उस समय मैं आपको बताऊंगा, एक वीडियो और लेकर आऊंगा और उसमें बताऊंगा किस तरह ये सौंफ बनती है और कैसे इसमें फूल आते हैं पीले रंग के। सौंफ की फसल है वो छः महीने की फसल होती है, इस कारण इसकी खेती थोड़ी लंबी होती है, लेकिन कई बार ये इसमें अच्छे भाव मिलने के कारण काफ़ी इसमें फ़ायदा भी होता है। लेकिन अब की बार जैसे इसमें भाव कम मिले इस कारण ये सौंफ की फसल है कम ही क्षेत्र में बोई गई है, लेकिन कई बार ये काफ़ी क्षेत्र में बोई जाती है क्योंकि इसमें भाव कई बार सात आठ हज़ार प्रति क्विंटल के लगभग रहते हैं, लेकिन इस बार वो चार हज़ार के लगभग रहे हैं। सौंफ की बढ़वार के लिए सर्दी का मौसम अनुकूल रहता है, लेकिन इसके पकते समय गर्मी भी अनुकूलित होती है। निराई गुड़ाई का भी काफ़ी महत्व रहता है। निराई गुड़ाई इसमें महीना डेढ़ महीना की फसल हो जाए उसमें करना चाहिए। ज़्यादा बढ़वार करने के बाद में इसमें निराई गुड़ाई नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जैसे ये सौंफ की फसल है वो ज़्यादा बड़ी होने के बाद में टूटने लगती है। इस कारण निराई गुड़ाई है वो एक डेढ़ महीना के बाद में कर देनी चाहिए। और इसमें दो बार आप निराई गुड़ाई कर सकते हैं, खरपतवार उखाड़ सकते हैं। और निराई गुड़ाई करते समय इसमें जो खरपतवार उखाड़ते हैं वो खरपतवार समाप्त होते ही ये फसल काफ़ी बढ़वार करने लगती है। सिंचाई की भी काफ़ी आवश्यकता होती है। समय समय पर आप सिंचाई करते रहे। छह महीने की फसल होने के कारण इसमें काफ़ी बार सिंचाई करनी पड़ती है। तो अगर आपके पास में पर्याप्त पानी है तभी आप सौंफ की फसल बोए। तो सौंफ की फसल बोने के लिए आप सिंचाई का पहले ध्यान कर लेवे। फसल चक्र को भी अपनाना आवश्यक है। जैसे पिछली बार अगर आपने सौंफ की खेती की है तो उस क्षेत्र में आप सौंफ की खेती ना करें, आप अन्य खेत में सौंफ की खेती कर सकते हैं। इसमें फसल चक्र अपनाना बहुत ही जरूरी है। जिस तरह जीरे की खेती के लिए भी फसल चक्र आवश्यक है, उसी तरह सौंफ की खेती के लिए भी फसल चक्र आवश्यक है। तो कोई भी खेती आप करें तो फसल चक्र अपनाएं। एक बार जहां पर खेती करते हैं उसके दो तीन साल बाद में वहां पर वही खेती करें और पलट पलट करके खेती करने से पैदावार अच्छी होती है। सर्दी के दिनों में पाला लगने की संभावना ज्यादा रहती है। इस कारण सौंफ की फसल बोते समय आप इसमें सल्फर बोए और या इसमें जैस, जैसे पाले के दिनों में या सर्दी के दिनों में आप इसमें सिंचाई भी कर सकते हैं। तो सिंचाई से भी काफ़ी फायदा होता है, क्योंकि सिंचाई के बाद में थोड़ी पौधों को गर्मी मिलती है और उस कारण पाला लगने की संभावना कम रहती है। तो पाले से कई बार ये फसल है वो ऊपर से पूरी तरह जल जाती है और फिर जब नए कोंपल और निकलते हैं इसमें जो गुच्छा होता है तो वो भी बाद में खास पैदावार नहीं होती है, उसमें उपज पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। तो इस कारण आप इस फसल को पाले से जरूर बचाएं। इसका मसालों के रूप में उपयोग किया जाता है। ये एक हरे रंग का दाना होता है और इसको पकते समय बरसात से बचाना बहुत आवश्यक है, क्योंकि अगर जिस समय ये दाना पक रहा है और बरसात हो जाती है तो इसका दाना काला पड़ सकता है और इसमें भाव काफी गिरने की आशंका रहती है। इस कारण बरसात के दिनों में इसकी कटाई ना करें। जब आकाश में बादल हो उस समय इसकी कटाई रोक देनी चाहिए और जिस समय इसकी कटाई की जाती है तो मौसम साफ होने पर ही कटाई करें। कटाई करने के तीन चार दिन बाद में इसको सूखा करके निकाल लेना चाहिए और इसको निकाल करके आप बोरों में पैक कर सकते हैं। इसकी जो प्लास्टिक के कट्टे होते हैं उसमें पैकिंग ना करें, इसकी पैकिंग है वो बोरों में करें। सौंफ की खेती भारत के कई राज्यों में की जाती है। इसकी खेती उत्तर भारत में और मध्य भारत में भी की जाती है। उत्तर भारत में उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और मध्य भारत में मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र है, गुजरात है, इसमें भी यहाँ पर इसकी खेती खूब की जाती है। राजस्थान में इसकी खेती है वो नागौर जिले में बहुत ज़्यादा की जाती है। नागौर जिला इसके उत्पादन और क्षेत्रफल दोनों के हिसाब से पहले नंबर पर आता है। नागौर जिले में इसकी खेती है, सौंफ की खेती बहुत ज़्यादा की जाती है।